आईपीएल 2022 में सनराइजर्स हैदराबाद की टीम प्लेऑफ की रेस में बने रहने के लिए आज केकेआर के खिलाफ जीत के इरादे से मैदान पर उतरेगी। अब तक खेले कुल 11 मैचों में पांच जीत के साथ सनराइजर्स हैदराबाद की टीम फिलहाल पॉइंट्स टेबल में सातवें नंबर पर है। अगले तीन मुकाबलों में सनराइजर्स हैदराबाद की टीम बड़ी जीत हासिल करने में कामयाब रही तो प्लेऑफ यानी अंतिम चार टीमों में जगह बना सकती है। हालांकि बाकी बचे तीनों मैचों में जीत के साथ सनराइजर्स हैदराबाद की टीम को रन रेट भी बेहतर करना होगा। दूसरी तरफ केकेआर के लिए प्लेऑफ में पहुंचना लगभग नामुमकिन हो चुका है। अब तक खेले कुल 12 मैचों में पांच जीत के साथ केकेआर की टीम पॉइंट्स टेबल में आठवें नंबर पर है। हालांकि केकेआर के लिए प्लेऑफ में जाने की एक छोटी सी उम्मीद बची है, लेकिन इसके लिए दूसरी टीमों के प्रदर्शन पर निर्भर रहना होगा। आज होने वाले मुकाबले में खास तौर पर क्रिकेट फैंस की निगाहें टिकी रहेगी केकेआर के स्टार बल्लेबाज आंद्रे रसेल पर। जी हां, एक तरफ सनराइजर्स हैदराबाद के पास आईपीएल में सबसे बेहतरीन गेंदबाजी है तो दूसरी तरफ केकेआर के पास आंद्रे रसेल जैसा दिग्गज बल्लेबाज जो मैदान पर कुछ देर तक टिक गए तो अकेले ही दुनिया के किसी भी गेंदबाजी आक्रमण को ध्वस्त करने की क्षमता रखते हैं। खास तौर पर सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से तेज गेंदबाज भुवनेश्वर कुमार, टी नटराजन और उमरान मलिक जिस तरह की गेंदबाजी कर रहे हैं उसे देखते हुए आईपीएल में लगभग सभी टीमों के गेंदबाज थर थर कांप रहे हैं। आज होने वाले मुकाबले में सनराइजर्स हैदराबाद के कप्तान केन विलियमसन की तरफ से दावा किया जा रहा है कि आज एक बार फिर तेज गेंदबाज उमरान मलिक पांच विकेट चटका सकते हैं। खैर, अब देखना दिलचस्प होगा कि उमरान मलिक यह कारनामा करने में कामयाब होंगे या फिर नहीं। दूसरी तरफ केकेआर के फैंस यह दावा कर रहे हैं कि आज केकेआर की तरफ से दिग्गज ऑलराउंडर बल्लेबाज आंद्रे रसेल का आएगा तूफान। जी हां, आंद्रे रसेल का बल्ला चल गया तो सनराइजर्स हैदराबाद के कप्तान केन विलियमसन की सारी रणनीति धरी की धरी रह जाएगी।